नमस्कार दोस्तों, B K Education में आपका स्वागत है। तो आज आप लोग सर्वेइंग टू का पेपर देकर आए होंगे और काफ़ी सरल पेपर आया था। देखिए, तो सरल तो उनके लिए है जो लोग पढ़ के गए होंगे, पूरा नोट्स और नोट्स से ही पूरा आया हुआ है क्वेश्चन है। और यहाँ पर देख लेते हैं एक बार पेपर, उसके बाद फिर आप लोग जो है आपसे Feedback लेते हैं और फीड Feedback ज़रूर सभी लोग कमेंट में दीजिएगा। इससे क्या होता है, हमको पता चल जाता है कि पेपर कितने लोग कितना करके आए हैं, तो उसी हिसाब से ये पता चलता है कि आप लोगों ने कैसे पढ़ाई की थी। तो यहाँ पर देखते हैं, पहला क्वेश्चन इसमें दो भाग करने थे, तो जिसमें से कंटूरिंग पर्पज़ क्या, उद्देश्य क्या है, ये भी मैंने बताया है, और यह विभिन्न सिविल इंजीनियरिंग कार्यों में कैसे उपयोगी होता है, तो आप लिख सकते हैं इजीली तरीके से, नहर वगैरह हर जगह, ठीक है, तो वहाँ पर यूज होता ही है। कंटूरिंग के विभिन्न विधियों का उल्लेख करें तो इस किसी एक विधि का विवरण देती। यहाँ पर कंटूरिंग की जो विधि थी, डायरेक्ट इनडायरेक्ट मेथड, वो आपको यहाँ पर लिखना था, ठीक है, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष विधि। कंटूर मानचित्रों बनाने की विधियाँ क्या हैं, तो जो इसमें कई मेथड हैं, इंटरपोलेशन अलग अलग मेथड है, उसके माध्यम यहाँ पर विधि लिखनी थी। और एक सड़क की मिट्टी के कार्य की गणना, इसकी उपयोग कैसे करेंगे, तो यहाँ पर एक सड़क की मिट्टी के कार्य की गणना में इसका उपयोग कैसे करेंगे उसको बताना था। तो आप जो मिट्टी का कार्य करना है, गणना जो आप लोग करते हो, उसी को आप यहाँ पर लिख देते, तब पर भी आपको नंबर प्राप्त हो जाता। ये हमने बताया भी था, हमारे मोस्ट में भी ये है। क्वेश्चन नंबर टू की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर अगर बात करें तो क्वेश्चन नंबर टू पे ऊर्ध्वाधर कोण की गणना है थियोडोलाइट की कार्य पद्धति का वर्णन करें, मैं ये बताया ही था। और मैं यहाँ पर इस थियोडोलाइट में जो एक चैप्टर आपका था ट्रेवर्सिंग, वो सब मैंने नहीं पढ़ाया था, छोड़ दिया था। देख लीजिए आप, पेपर सामने आपके है और वो क्वेश्चंस नहीं आए हैं। मैं इसी चीज़ को बार बार कहता था कि आप लोग इसको मत पढ़िए, बहुत सारे लोग ट्रेवर्सिंग खूब पढ़ पढ़ के जा रहे थे, पढ़िए अच्छी बात है, मैंने इसलिए कवर नहीं किया था कि हमें पता है कि आएगा नहीं, क्योंकि पेपर जो सेट करते हैं ना बी टी यू वाले, वो एक आंकड़ा मिल जाता है कैसे पेपर ये लोग सेट करने वाले हैं। थियोडोलाइट सर्वेक्षण आ, आ, होने वाली सामान्य त्रुटियां कौन सी हैं, तो मैं बताया हूं, त्रुटियां किसी का भी हो आप याद कर लीजिए, वही त्रुटि हर जगह लिखी जाती है, ठीक है। एक पर्सनल, एक इंस्ट्रूमेंटल और एक हमारे जो देखें पर्सनल और एक इंस्ट्रूमेंटल हो गया, और एक हम बात करें तो जो हमारा रीडिंग वगैरह जो ये सारी चीज़ें लेते हैं, ठीक है, ये सारे एरर, तीन एरर होते हैं, तीनों एरर को आपको नेचुरल एक होता है, ठीक है, तो नेचुरल एरर तीन एरर होते हैं, उनको आप लोग ध्यान रखना है। बिना पहुंच वाले आधार पर स्थित क्वेश्चन, अगर इसको ध्यान समझिए, घुमाया है क्वेश्चन है, क्वेश्चन वही जो आपने पहला वाला देखा है। तो कह रहा है बिना पहुंचे पहुंच वाले आधार पर स्थित एक ऊंचाई वाले की ऊंचाई थियोडोलाइट से कैसे निकाली जा सकती है। तो भैया वो वर्टिकल एंगल पूछ रहा है, ऊंचाई पूछ रहा है, ठीक है, तो आप ऊंचाई निकालना कैसे निकालना, एलिवेशन जैसे निकालते उसी तरह से पूछ रहा है सेम, ठीक है। तो यहाँ पर एलिवेशन निकालना था, इसमें कुछ नहीं था। आप ऊपर का अगर दो क्वेश्चन कर सकते थे तो कर सकते थे, बहुत ईजी था ऊपर वाला।
क्वेश्चन नंबर तीन पे बात करें, साधारण वृत्तीय वक्र क्या है, तो सिंपल कर्व क्या है इसको पूछा, ये भी बताएं। आवश्यकताएं क्या होती हैं इसके बारे में लिखना था। वक्र के डिग्री, रेडियंस, टेंजेंट लंबाई का उल्लेख करें, हाँ, ये भी मैंने बताया है। टेकोमेट्री सर्वे का वर्णन करें, ये भी बताया है। टेकोमेट्री में बोला था न्यूमेरिकल नहीं करके जाना है, न्यूमेरिकल किसी का नहीं आया है, पहले भी बताया था। नोट्स में ही दोनों दोनों नोट्स दिया हूँ, वो दोनों नोट्स से ही क्वेश्चन आया हुआ है। सेकंड नोट से चौथा और पांचवा चैप्टर कवर कर दिया है, जो हमने सेकंड नोट्स दिया था प्रिंटेड के रूप में और टाइपिंग करके कन्वर्ट करके दिया था, इंग्लिश हिंदी दोनों दिया था, सबके लिए उपयोगी होगा। टोटल सर्वेक्षण की विधि उसमें भी लिखा था कई तरह के। साधारण वक्री एवं संकरण वक्र में अंतर लिखना था। वर्तमान समय में प्रचलित सर्वेक्षण की आधुनिक तकनीकों का उल्लेख करें। तो भैया आधुनिक तकनीक तो यही सब है, टोटल स्टेशन है, digital planimeter, GPS, GIS, remote sensing, ये सब आधुनिक तकनीक ही तकनीक तो ही है। तो सबको उठाकर उसमें लिख के चले आते, तब पर भी नंबर आपको मिल जाता। क्वेश्चन बात करें क्वेश्चन नंबर पाँच, ऑटो लेवल। ऑटो लेवल तो नहीं पूछना चाहिए था, सबसे बड़ी गलती किया। चलो कोई बात नहीं, पूछ भी लिया तो किन्हीं दो भागों को ही तो टिप्पणी देना है, तो टिप्पणी वाले में भी मैंने दिया है remote sensing, GPS, GIS, digital theodolite, वो भी आ चुका है आपका। तो हंड्रेड परसेंट अगर बात करें आप पेपर करके आते अगर हमारे नोट्स से आप पढ़े होते, ठीक है। जितने लोग हैं यहाँ पर देख रहे हैं हम, अगर आप मेरे नोट्स को आप बस केवल नोट्स को पढ़िए, मोस्ट इंपॉर्टेंट तो छोड़ दीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट तो फंस ही रहा है, लेकिन आप नोट्स को एक बार रिवाइज करके जाते तो हंड्रेड परसेंट पेपर करके आते, ये मैं श्योर गारंटी के साथ कर सकता हूँ, ठीक है। तो चलिए पेपर I hope बहुत अच्छा हुआ होगा, काफ़ी लोग का मैसेज भी आया, ठीक है। तो आप लोग भी कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। और जितने लोग ये बार बार कॉल करके पूछते हैं ना पर्सनली, तो भैया पर्सनली नहीं, जो मोस्ट दे रहा हूँ, जो नोट्स देता हूँ उनको भी पढ़िए। और एक चीज़ और ध्यान रखिए, यहाँ पर मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा, अभी और जितने पेपर आपके बचे हैं, जैसे अर्थक्वेक बचा है, डब्ल्यू डब्ल्यू ई बचा है, तो इन सब पेपर के सभी चैप्टर्स कवर करके जाएं। देखिए यहाँ पे जितने क्वेश्चंस आए हैं सब क्वेश्चंस पेपर सभी चैप्टर्स को कवर किया है, कोई चैप्टर छूटा नहीं है। टोटल सात ही चैप्टर हैं, सातों चैप्टर्स आया। पहला चैप्टर कंटूर है, दूसरा थियोडोलाइट है, तीसरा आपका कर्व है, और उसके बाद चौथा चैप्टर, ठीक है। और आपका यहाँ पर बात करें, हाँ, तो ये सब जो मतलब आपका टोटल स्टेशन सर्वे है, ओ सॉरी टेकोमेट्री है, और सब, तो आपका सभी चैप्टर्स कवर करके क्वेश्चन आया। तो इसी तरह से हर चैप्टर्स कवर कराया। इस बार मैंने ये कॉमन देख रहा हूँ, न्यूमेरिकल चक्कर में ना पड़े, न्यूमेरिकल कहीं नहीं आने वाला है आपका, और डब्ल्यू डब्ल्यू में तो आता ही नहीं है, अर्थक्वेक में नहीं आता, तो इस सब चक्करों में ना पड़ें। चलिए okay, bye bye, next paper तैयारी करिए। और हाँ, अर्थक्वेक का अभी मैं वीडियो डाल दूंगा और उससे रिवाइज कर लीजिएगा। ओके।